माने बर किर्शी पर हम चर्चा करने के लिए सदन में बैठे हुए हैं किर्शी हमारा भारतिय संस्कृति का आधार रहा है नाम ही अंग्रेजी में इसका नाम है एग्रिकल्चर मैं अंग्रेजी को ब्याकर्ण के संधी बिछेद से अब ज़्यादा उसमें बिद्वान है जब हिंदी के ब्याकर्ण से संधी बिछेद करता हूँ तो एग्रियर कल्चर तो एक बार मेरे दिमाग में आया Agreement of all culture that is called agriculture जहां सभी संस्कृतियों का समन्नों है वही किर्शी है इसलिए इस किर्शी को केबल किसी दल का न समझना चाहिए किसी जाती का न समझना चाहिए किसी धर्म का नहीं समझना चाहिए बिना रोटी के कुछ नहीं हो सकता जब हम समाजबादी आंदोलन में थे तो नारा लगाते थे मांग रहा है हिंदुस्तान रोटी कप्रा और मकान सामेबादी मांगा करते थे मांग रहा है हिंदुस्तान लाल किले पर लाल निसान तो उनको लाल किले पर लाल निसान चाहिए था, मुझे हिंदुस्तान में रोटी कपरा और मकान चाहिए था और तब से ये नारा लगाते आए कि हिंदुस्तान में रोटी कपरा मकान कोई ऐसी सरकार आ जाए जो इस नारा को सुन ले डाक्टर लोहिया के नेतरुत में हम नारा लगाते थे बार सुखार अस्थाई निदान का नारा लगाते थे इतने दिन चलते चलते आए ये कल्पना और सपना लेके कि किसी न किसी दिन हिंदूस्तान के करोलों किसान की ये आज पूरी होगी आज भी इस चैनल को हिंदुस्तान के गाहों में बैट करके लाखों किसान सुन रहे होंगे और देख भी रहे होंगे इसलिए मैं समानिय सदस्वों से प्रार्थना करूँगा कि चाहे कोई बोले लेकिन केबल सरकार की कमी और नीतियों की अलोचना करने के बनिस्पत सरकार द्वारा चलाई जाई योजनाएं है उन योजनाओं से हिंदुस्तान के लोगों का जो समग्रता में परिवर्तन होने बला है आर्थिक समपरिवर्तन, समाजिक परिवर्तन, बोधिक परिवर्तन, सेक्षिंग परिवर्तन ये समगरता में जो परिवर्तन होने वाला है इन नितियों के कारण उस पर विस्तार से चिंतन कने क्योंकि एक दिन में नहीं होगा सुरेजी किसान के चर्चा कर रहे थे हिंदुस्तान में किसान तीन तरह के हैं एक है हल धारी एक है छाता धारी एक है बंगला धारी हिंदुस्तान के अंदर जो लगु सिमान्त किसान है लगु सिमान्त किसान वो है 60 परतिसत लगु किसान है वो है 18 परतिसत जो बंगलाधारी फार्म हाउस बनाते हैं, ठाट बाट से रहते हैं, एक एकर दो एकर का फार्म हाउस है, कागज में उसमें दिखाते हैं कि दो एकर का फार्म हाउस आमदनी सलाना में 3 लाग, ऐसे जो किसान है उनको केबल दिखाबती किसान है, बंगलाधारी किसान है, मैं जीबन भर रहा हलधारी किसान, कुछ दीन में बना छाताधारी किसान, छाताधारी किसान वो है, जो किसान के साथ मेर पर खरा रहता है, उसको रोटी लाके देता है, पानी लाके देता है, कभी किसान बीरी पीने लगता है, या तंबाकु खाने लगता है, हल छोड़के, तो वहल चलाने लगता है, कुदारी चलाने लगता है, अपने काम को बंद नहीं होने देता है, वो उसका सहयोगी है, वो है हिंदुस्तान का यसली किसान, भारत में जो किर्सी करांती आई थी, उस किर्सी करांती का 70 से 90 के दसक में हिंदुस्तान में 20 बरस, अगर सही माने में कहि ये तहहं हिंदूस्तान मेंन का उत्पादन भी बड़ा है और हिंदूस्तान के अंदर जिसको कहते हैं agriculture growth उसका % भी भडे बड़ा है भीष विष्वरस now में वहारत सरकार के सांपने आकरी हैं और हिंदूस्तान के इस 15 करांती करने में किसने सफलता पाई थी किसके कारण सफलता मिली थी कभी इस पर भी ध्यान देना चाहिए मैं किर्शी समीटी के स्टेंडिंग कमीटी का चेर्मेन हूँ लेकिन इससे पहले 77 से मैं हिंदुस्तान के सभी ICAR के नुसंदान संस्थानों का भर्मन किया हूँ मैं मानता हूँ कि हिंदुस्तान का ICAR का नुसंदान संस्थान और किसी भी ज्यान केंदर आज भारत में उस्थर ऐसे बनाया गया है और आगे बनाया जाना चाहिए जो हिंदुस्ताने के लिए वो किसी संस्कृतिक समन्वे का एक केंदर बने वहाँ किसान उसको तिर्था स्थान के जैसे समझे कितना उनका जोगदान है किसी बेग्यानकों ने कितना किया है आपके हैं इन दोर में जो सोया बिनका है और गेहू कानुसंधान संथान है मैं उसमें गया था गूमने के लिए आज बीज की बात लोग करते हैं ऐसा बीज बना लो ऐसे बीज बना लो जैसे लगता है हमारे मिथलांचल में कहते है चट मंगनी पट भी आ कि तुरत बात करो तुरत साधी करो तुरत भच्चे पैदा करो ऐसा तो नहीं हो सकता न एक बीज बनाने में नुकलियर बीज से और सटिफाई बीज बनाने तक में फार्मर्स बीज तक जाने में बैग्यानकों को दस बरस समय लगता है दस बरस में एक नया बीज बना के तयार करता है और वो बीज तब हिंदुस्तान में करांती करता है पंतनगर से जो बीज निकला गया, आरारे के इस गेहूं का बीज निकला, या धान के जो बीज निकले थे प्रारम में ताइचुन से लेके, आयारार से लेके, जायार से लेके, ये इतने भराई की जो धान के निकलते चले गए, उसके कारण हमारा उत्पादन बढ़ते चला किसान को अगर सही माने में प्रसिक्षन दिया गया होता प्रसार का काम हुआ होता किसानों को जानकारी दी गई होती किसान को आधनिक तक यंत्र का आधनिक तक्निक का किसी विज्ञान की जानकारी दी गई होती ताज हिंदुस्तान जहां है हम जो 2,272,000,000,000 टन का काम नहीं हुआ हम मधवनी में मैं यहां किसी मंत्री था उससा में संजोग से मधवनी में एक डिस्टिक मैजिस्टेट थे वो डिस्टिक मैजिस्टेट पूसा-इसी-ई-ई-डि थे अगरी कलचर से संजोग था वहाँ हमने पड़ियों किया कि खैसे हम किसानों को पर ट्रेनिंग दे सकते हैं तो हमने ट्रेनर फार्मर्स में से ट्रेनर चुना परसिक्षित किया गाउं के किसानों को ट्रेनिंग दे करके परसिक्षित किया और उसके द्वारा फिर किसानों को परसिखिशित कराने लगे जो हमारा model बना है विहार में नितिष कुमार ने roadmap जो बनाया अट्रिकल्चर का उसमें को introduce किया है कि किसान को किसान से परसिखिशित दिलाँ किसान किसान को समझावे किसान किसान को परहावे खग जाने खग ही के भासा किसान है वो देशी बोली बोलता है और उनको समझाने के लिए बिलाईती भासा बाले चले जाते हैं वो क्या समझेगा उनके भासा में समझाओ लोक भासा, लोक भूसा, लोक भोजन, लोक भवन, लोक कला, लोक संस्कृति तब लोक देव और तब बनेगा लोक तंत्र, नहीं तो ये फरजी लोक तंत्र चलता रहा है देश में, अब असली लोक तंत्र की अस्थाफना की हुरम बर रहे हैं, अरो किसान, किसान इसमें हमारा सहयोगी बनेगा, इसलिए मैं आप से प्रातना करना चाहता हूँ, सुरेज हमको परहा रहा हैं, पर उपदेश कुसल महुतेरे, आप इसने दिन तक राज चलाएं, क्या ये बिद्या बुद्धी नहीं थी, चुके आप बिरोध में पैश गए, तो मुझको लगता है उधर बैठने से कुछ बुद्धी का विकास दादे हो जाता है, क्या है, हम लोग के बजट को पेश करते हुए भारत के बित्मंत्री ने कहा, प्राथमित्ताओं का निर्धारन, और उन्होंने प्राथमित्ताओं का निर्धारन में क्या कहा, मैं इस ब्यापक जंडा को आगे बढ़ाने के लिए अपने बजट प्रस्तावों को 10-20 संदमों के अंतर गत प्रस्ताव करता हूं, जिन में निमलिखित सामिल है, किसान, हम किसानों की याय को अगले पांच बर्सों में दुगूना करने के लिए प्रतिबद्ध हैं, दूसरा गरामी नबादी, रोजगार और बुनियादी, अब संद्रचना उपलफ कराना, ये जो हिंदूस्तान के अंदर 80% लोग हैं, जो आजाद भारत में उप्यक्सित रहे, उपहासित रहे, पीवित रहे, परतारित रहे, अब उनके वोहर अगर सरकार का ध्यान गया है, सिरी नरेंद्र मोदी उनके जीवन में उधार करना चाहते हैं, कल्यान लाना चाहते हैं, सुखलाना चाहते हैं, सम्रिदी लाना चाहते हैं उनके खित में हर्याली लाना चाहते हैं चेहरे पर लानी चलाली लाना चाहते हैं घर में खुसाली लाना चाहते हैं तो आज भी हिंदुस्तान के कुछ बरे लोगमान सिक्ता बाले हैं वो चाहते हैं कि हिंदुस्तान का रुपांतरन नहीं हो हिंदुस्तान की न दिसा बदले न हिंदुस्तान की दृष्टी बदले न नेता का संकल्ब बदले नेता होते हैं नीती होती है और नियत होती है नेता बहुत बढ़ियां हो बिलाईती भासा बोलने बाला हो देश वीदेश घूमने बाला हो उसकी नीती भी खुब बखाने लेकिन नियत अगर खराब हो तो कहीं पहनी साने कहीं पहनी साना बात बोलेगा किसी की काम करेगा किसी की इसलिए मैं प्रार्थना करना चाहूँगा सदन से इस पर गंभीरता प्रवख सोचे जब उन्होंने किर्षी को प्रथम प्रथमिक्ता दिया बजट में प्रथम अस्थान दिया तो यह सब बाते हिंदुस्तान में आई एक है समस्या कारण और कारण का निदान चोद्री चरहन सिंगे किताब लिखे थे भारत की भ्याव से कहूंगा अपसरों से कहूंगा कि उसकी ताब को आप पढ़िए उससे आपको इसमें रोक्षिनी मिलेगी समस्या किसने पैदा कि जब जब मैं इन बातों को उठाता हूँ इसलिए उठाते रहा हूँ कि बार बार कहा आपन हे तू भारत के मन रहे नचे तू हम पीडित हैं इसलिए बार बार इसको उठाते हैं कि किसी का ध्यानी सोर जाए लेकिन मेरा स्वभाग है कि पर्थम भारत के प्रधानमंत्री स्री नरेंद्र मोदी का ध्यानी सोर गया है हम उस समय से आवाज लगाते आ रहे थे मिठलान्चल में अपनी भासा में जाते थे लेकिन मुझे लगता है कि कासी भी सुनात ने मेरे इस गीत को सुन लिया मेरे मिठलान्चल की दर्थ की कहानी को कहा कि तुम हमें पुकारते हो किसी दिन हमारा ही प्रतिनी थी दिल्ली की गदी पर भठेगा तो तुम्हारे कश्ट को दूर करेगा इसलिए कासी भी सुनात के प्रतिनी थी आज हमारे धर्थ को सुने है और उसका निदान निकालने चले है आखिर मैं पूछना चाहता हूँ अध्यक्ष महोदे कि 1901 में जब 71.9% किसान थे तो 2011 में 45.01 हो गये ये 26.08% किसान मेरा कहा चला गया मैं हर दिन खोशे रहता हूँ भाई तू किधर गया अब आज लगाता हूँ अरे भाई 26% किसान मेरा कहा डूब गया जरा अब आज गो तो आब आज आती है उसी हांकरे से कि 1951 में खेतियार मजदूर 28.01 एक परतिसत था जो बर करके 2011 में 54.09% हो गया वो 26.08% बढ़ गया 26.08% किसान हटा 26.08% खेतियार मजदूर बढ़ा इसलिए हम हमारी नीती ऐसी रही कि किसान को मजदूर बनाते जाओ गरीब बनाते जाओ सहरों में जाओ और वो भाग के सहर में आया 1951 में 82.07% गाउं में थे और 2011 में 68.08% 14% किसान गाउं का यादवी चला गया वो ही था जो सहर में आया दिली में आया फुटपात पर सोता है पेर के नीचे सोता है रिक्सा ठेला चलाता है आधे पेट खाता है अगर धनेबाद देना चाहिए गुर्द्वारा को जो गुर्द्वारा के लंगर का परसाद अगर इन हजारों लोगों को रुधोनों साम नहीं मिलता तो कितने लोग दिली में भुखे रह जाते किसान के बच्चे सभी जाती के हैं ये नहीं कि कोई पिछडे दलित हैं सभी जाती के हैं गाउ में वो ब्राम्हन है भुमिहार है राजपूर्थ है अच्छे पडिवार उनके दबाब दादा थे लेकिन दिली में आकर कि वो टेंपो चलाता है रिक्सा चलाता है मजदूरी करता है कहां पडिवर्दन किया उसको बदलने के लिए स्री नरेंद्र मोदी ने परियास किया है कि हम इस दिशा को कैसे बदले मैं इस पर आता हूँ को भंडारन की बात कर रहे थे गरामिन गल्ला गोदाम स्री मानटल विहारी बाजपई जी के समय में चला था अब ही मंतली अगर तब से बाजपई जी के हटने के बाद से अगर इसकार्च करम को त्यजी से चलाया गया होता ता हिंदुस्तान में करोरो मिलियन टन का गोदाम गाउं के अंदर बन गया होता और हमारे अनाज रखने की जो समस्या है वो नहीं रहती विकेंद्रित वेवस्ता में होती यह क्यों नहीं बनाए इसलिए नहीं बनाए कि गाउंगा में गोदाम बन जागा वहाँ आनाज रखा जाएगा एफसी आई बंद हो जाएगा उसके बीच में जो खाने वाले लोग हैं दो पर चार पारवेले चुहा वो सब हिंदुस्तान से कहां भाग जाएंगे इनको को अधान होना चाहिए आखिर जब अजाद भारत में हम जब अजाद हुए थे तो उस समय हमारे उत्पादन जो देश के अंदर था उनी सव पचास से कावन मिलियन टन आज बाहर के लगभग 272 मिलियन टन पर हम पूंचे हैं इस देश का किसान ही बढ़ाया नहां अन का उत् पादन सब्जी का उत्पादन दूद का उत्पादन ये सभी मातरा में समुद्र के अंदर जो खाद्पदार्थ है उनको खोज अनुसंधान उत्पादन इप्चाय समगड गिसां में भारत के किसी बेग्णिक लगे हुए हैं और आईसियार के जो संस्थान के बेग्णिक मैं समझता हूँ कि उनको सभी हिंदुस्तान के किसान उनके अनुग्रही थें और उनको धनिवाद देना चाहिए जो नोने हिंदुस्तान के इस कृष्षिक रांती लाने में भूक हिंदुस्तान जहां आयात पर जिंदा रहता था वहां निडियात की ओर बर गया इतना प्रतना है भारत सरकार ने पसुधन के विकास के लिए जोजना चलाई है देशी नसल के पसुओं के विकास के लिए जोजना चलाई है हम उस समय कहते थे भारत के अंदर अनेक उन्नत नसल की गाए हैं जिनको चुडा करके ले जाकर के बीडेस वाले क्रोस करा करके मंतरी था तो इसका मैंने पता लगया अंधर का अंगोल केरल का बेचूर कुजरात का गीर राजस्थान का थारपरगर साही बाल ये हिंदुस्तान के ऐसे नसल की गाएं हैं कि अगर इनको सही जिसा में हापस में क्रॉस किया ग्रा होता हिंदुस्तानी नसलों को संकृत करके और संसकार्थ करके एक नए नसल पयदा की आद कर दिये होते हैं ताज हिंदुस्तान में एक अलग फिर्शक करांती होती। हैं हमारे और आप में बुनियादी अंतर है मानसित्ता में अंतर है विचार में अंतर है चरीत्र में अंतर है ब्यभार में अंतर है हमारे आप में अकास पतालगाय अंतर है आप पस्थम की वर भागने बाले हैं हम पूरब जिसा में चलने बाले हैं इसलिए हमारे आप तभी स समय हो नहीं सकता इसलिए मैं कहना चाहता हूं भारत के सब सरकार ने इसकी और कदम उठाया है हम फिर ज्यादा समय नहीं लेके के बल आप से प्राथना करूंगा किर्शी विज्ञान केंद्र है हिंदुस्तान में 641-648 कि विज्ञान केंद्र है लगवाग और भी बरने वाल तो चाहर दिवाली नहीं है कहीं किर्शी विज्ञान केंद्र है तब बेज्ञान केंद्र के लिए मकान नहीं है कहीं है तो पड़योग साला नहीं है मेरे छेतर में किर्शी विज्ञान केंद्र महिला उसकी परभारी मैं गया था उसमें कार्जगं का घाटन करने अध्यक् कि यार के महापातराजी जो डीजी हैं उनको मैंने फून किया कि ज़ाब कैसी दुरदसा है आप उन किर्शी विग्यान के अंदरों को सांस्कृति का स्थल तिर्था स्थल जैसे बनाते तो बना दिये होते मैं धन्माद देना चाहता हूं भारत की सरकार को उन्होंने किर्शी कोसल विकास की का काम किया है किर्शी पर जो अधारित तो लोग है नौज़मान है वो विग्यान के अंदर किर्शी विग्यान के अंदर में जाएंगे किर्शी के परमपरागत यहन का कृशी के प्रमपरागत तक्नीक का किसी के प्रमपरागत सब कुछ का वो प्रसिक्षन पाएंगे उनको उसका कौसल दिया जाएगा और वहां वो उस ट्रेनिंग पाकर करके फिर नए भारत के निर्मान में निकलेंगे गाउं में बसेंगे खेती में लगेंगे और नई पीरी खेती से भाग रही है उस समस्या का समाधान निकलेगा एक बात और करना चाहूंगा इन्होंने एक जोजना चला दि मनरेगा जाम मैं किसान हूं केरल गया तमिलाडू गया खनाटा गया आंधर गया बंगाल गया असम गया सब जगा गया और मैंने किसानों के प्रतिनिधी को बुला दिला दिजिए हम कहा क्यों तो कहां ये फालतू में काम धाम करता नहीं है मुफत का डुपलीकेट बिल बना के सब खाता है आहम को मजदूर नहीं मिलता है रगवन सिंग जब ग्रामिन विकास मंत्री थे उन्होंने इस पर चर्चा की कि एक जोजना का सरूप बनाया था कि में गज़ाता हूं जो दो सरूपयां के पौने 200 रूपया रोज देते हैं वो दो सा पौने दो सरूपयां रोज किसान को दे दीजे खेत के मजदूर के लिए और बाकी जो एक सो डेड़ सो लगेगा सो अपना घर से मिलेगा आप दीजिए उनको मंडेगा वाला बाकी डिफ्रेंट सो तीन सो चार सो पां सो लगता है वाही देगा हिंदूस्तान के सं मजदूर को काम मिलते रहेगा काम देंगे हम गागामे रोजगार देंगे हम हमको क्या बनाया गया हमारे बेटे फर्हे लीखे पैंट बाले पत्रून बाले मुबाले आद उनको कहते हैं पुदाल उठाओ तोकरी उठाओ मिटी खो तो यहां सुमाँ फेको हमारे बच्चे को आप इतना हीन भाव से समझते हैं बड़ आपके बच्चे काबिल बने बिद्वान बने अब मेरे बच्चे पुदाल अटोकरी लेके सरपर मिटी खो दें कहां डंफर का जुगाया कहां सब्सक्राइब का जुगाया कहां हिंदुस्तान इस दो यह एक ही सेटेलाइट से एक सोचार चोड़ रहा हैं एस पेस में अंतरिक्ष में सेटेलाइट छोड़ रहा हैं कम कहां चले गए आडिये कहते हैं तो कुदाल उठाओ सर पर टुकरी रखो मिटी खो दो उस मिटी को फिको, हिंदुस्तान के अंदर कृसी करांटी अई है, जो करांइनी, मैं अग्रिकल्चर मीनिस्टर से भी कहना चाहूँगा, जाप गरामीन भी कासवाले से बात करिए, हमारे क्रिसी करांटी अई है, पहले हलबल से खेती करते थे, तब कची सरक से काम चलती थी अब ट्रेक्टर है, पाबर टीलर है, थ्रेसर है हमारे पास में कमबाइन मसीन है ये सारे चलते हैं खेट तक और हम कहते हैं खेट को पक्षी बनाओ PCC बनाओ जिससे किसान को दिकत नहीं हो हर खेट तक हमारे किरसी यांतर चले जाएं और हर खेट वे फसल काते और तुरत पंजाब के जैसे हर्याना के जैसे मंडी में पहुचा दे ऐसे बनेंगे कब? जब मंडेगा के सारे पैसे से कुछ नहीं करते केबल मेरे गाओं के सब सरकों को PCC बना दिये होते हर गाओं से गाओं को जोर करके PCC बना दिये होते तो भारत का खाया कल्प हो जाता इसलिए कि दिरिश्टी ग्राम मिन नहीं थी दिरिश्टी किसान वाली नहीं थी इसलिए उसुर नहीं गए, इसलिए मैं प्रार्थना करना चाहूंगा, राष्ट ने किसी भी कास जोजना चली, उसे किसानों में खरांती आई, हमारे आपके समय में हिस्त्री मानटल बिहारी बाजपरी ने इस जोजना को सुरुआत किया था, उसे किसानों को यंत्र मिनने ल उसे चलने लगा, बाद में चलके, इनके राज में वो चाइनीज फाबर ठीलर मंगा मंगा करके, साथ हदार का पाबर ठीलर, एक सो पछट्र, एक लाख पछट्र हदार में किसानों को बिक्वाने लगे, मैं भारत सरकार को धन्यबाद दूँगा, कि हम लोगों ने इस और ध्यान दिलाया, ति उन्होंने कमीटी बनाई है, ICR के डीडी जी, सुंदरम साथ इस कमीटी के चेर्मेन बने हैं, और उनको अपना रिपोर्ट भारत सरकार को दे रहे हैं, मैं किसी मंत्री जी से मांग करूँगा, कि उनके रिपोर्ट की धिसा में, भारत सरकार को करवाई करना चाहिए, इस पर सोचना चाहिए, यह किसी विकास योजना से कितना हुआ, किसी सिचाई योजना, सब मिल करके आएंगे, कहेंगे, इतनी आखरे देंगे, मैं यह किसी विकास सिचाई योजना, अमल में लाता है कौन, भारत सरकार पैसा देती है, कार्जकारी एजन्सी भारे सरकार की फसल विमा जोजना है, बिहार की सरकार टालमट्रोल करती रही, लाख बहाने करती रही, नहीं बना पाए, उतर परदेश में किर्स, ये विमा जोजना सही ढंग से छालू नहीं हुआ, किसानों को लाभ नहीं मिला, बिहार में पाथ ही चला, उतना लाभ नहीं म देंगे भारत सरकार को धन्वाद देना चाहिए कि उसमें जो किसान को लगता था किस्त वो किस्त की दर इतना कम है कि उसका कोई छेकाना नहीं है तो कोई दे सकता है हमारे पास में आ करे हैं उसMark자 क्षिभी का परसल भी वी माजोजना में जा दे हुआ में कारण पूछा तो बंगाल की सरकार ने बंगाल की सरकारम सारा बंगाल की सरकारम का जो किस तह डो परसेंट 1.50 वोषने सरकार ने अपने तरफ से जमा कर दिया, इसलिए उहां की फसल भी मा जोजना जाजे लागू हुई, इसलिए आप से कहूंगा, कि ब्राजे सरकारों को इस पर ध्यान देना चाहिए, ये हमारी सिचाई जोजना है, ये सिचाई जोने आपर ख्या ध्यान दिये, पस्वी कोशी नहर भीहार में, उन्हे सो साथ में पंडी जब आहलाल नहरुजी ने सिला नाच किया, साहब जब आहलाल जी गए, इंद्रा जी गई, राजीव जी गए, कौन-कौन साहब आए गए, नर सिंहार आओ गए, मनमोहन जी गए, आते गए, गाते गए, और आज तक कुछ जोजन करने, पुरानी जोजना को चाल, लंबी जोजना को पूरा करने के लिए, इनके दृष्टी है, इसलिए मैं कहना चाहता हूँ, अगर सभी छोटी-छोटी नहरों को खुदाई कर दी गई होती, मिर्त नदियों की खुदाई कर दी गई होती, अग गुजरात के जैसे, अगर हजारों चेक डैम छोटे बरे बना दिये गे होते, तहिंदुस्तान के खेत-खेत में पानी पहुच गया होता, इस पैसा में क्यों नहीं लगाए, क्योंकि उस और दिरिष्टी नहीं गई, अब सिरिमान नरेंद्र मोदी आया है, गुजरात में जो हुनोंने बनाया था, उ उसका संचेयन करो, संग्रह करो, बितलन करो, सारे कुछ अगर बिज्ञानिक जंग से करेंगे, तहिंदुस्तान में तरकी होगी, मैं इतना ही कहना चाता हूँ, हर खेत में हर जात को पानी, मैं जब कभी बोलता हूँ, तो कहता हूँ, हर खेत को पानी, जिसकी जितनी संख् उतना पानी, जितना मुसल्मान की संक्या उनको खेत में उतना पानी, जितना यादव है उसके खेत में उतना पानी, जिसकी संक्या कम उसके खेत में पानी उतना कम, लेकिस देश की द्रिश्टी अदूद है, देश महोद है, खाए किसी का, अगीत गाए किसी का, कि कव तक दे हर हाथ के काम ये मिलेगा आखिर में मैं कहूंगा जब हमारे किसान के बेटे को भर पेटन मिलेगा फल मिलेगा, सबजी मिलेगी दूद मिलेगा, अंडा मिलेगा अंडा की संक्या बरी है अब हर 6 साल में 66 अंडा आदमी को खाने के लिए मिल ला है वो अंडा का उत्पादन बढ़ा है मचली का उत्पादन बढ़ा है सब्जी का उत्पादन बढ़ा है मेरा गाओं कुतना संपन नहीं है लेकिन मेरे गाओं में जहां पूरे गाओं में लोग 12-15 खिलो सब्जी खाते होंगे अध्यक जी तो बहुत दोरी बात लेकि ऐसा उधर नहीं फूक करके खुब सब्जी खा रहा है, खुब दूध पी रहा है, और इस तरह उनकी घर के नतीब बर रही है, इसलिए मैं कहूंगा, कि अन्य हिंदुस्तान को आत्म निभर बना है, तो उन बैग्जान को ने फल का उत्पादन बढ़ाया है, मचली के नए कि इस निकाले है, सबजीओं के नए किशिम निकाले है, अधिक उत्पादन जेने बाले निकाले है, कुन बत्ता बाले निकाले है, उनका प्रसंस्करन ठीक सो उसका निकाला है, ये एक साल में नहीं, मान्येव श्री नरेंधर मोदी को, मैं हिंदुस्तान के गाउं गड़ीव किसान मजदूरे से कहूंगा कि तुम एक साल दो साल नहीं उनीस तो बिदो हजार चौबिस का चुनावाएगा तब दो हजार चौबिस तक नरेंदर मोदी को जीताते जाओं तब देख लेगा हिंदुस्तान दुनिया का सबसे एक नमबर देश बनेगा विसुका सर्व से सति साली राष्ट बनेगा क्योंकि नेता सही है नीती सही है और सबसे बड़ी बात कि नियत भी सही है अब नेता सही है नीती सही है नियत भी सही है एक किशान आप से मैं खनह चाता हूँ जैसी नियत वैसा फल आपकी जैसी नियत थी वैसा आपने पाया हमारी जैसी नियत है व आने बाली चिंता करो कि 2019 में जब संबूर्ण भारत में ऐसे ही महाकरंती आएगी तब आप देख लेना कि हिंदूस्तान के लोग क्या चाहते हैं आप उन गरीबों की पीडा नहीं समझते हो बात नहीं समझते हो भाबना नहीं समझते हो उनका दुख दूर करना नहीं चाहते हो इसलिए आपकी ये गती हुई है इसलिए मैं सब से कहना चाहूंगा सभी राजनेतिक दलों से कहना चाहूंगा बदलो अपने को बदलो रुपांतरित करो समाज के अनुसार देश के अनुसार काल के अनुसार रुपांतरित करो और हिंदुस्तान के किसान के लिए जितनी जोजनाए इसमें लिखी हुई है मैं परने लगूंगा तो दो घंटा से कम नहीं लगेगा जितनी जोजनाए है और सब जोजनाओं का मुल्लियांकन मैं करता हूँ तो मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि जिस दिन ये सारी जोजनाए लागू हो जाएगी तब कैसा देश बनेगा तो मुझे लगता है जोगी यर्विंद का सपना पूरा होगा कि उस दिन धर्ती का स्वर्गी करन हो जाएगा भारत का स्वर्गी करन होगा विबेकानन्द का सपना धुरा था वो पूरा हो रहा है जोगी अर्विंद का धर्ती का स्वर्गी करन का सपना अगर कभी पूरा होगा तो वो सपना स्री नरेंद्र मोधी के नितुरत में भारत में पूरा होगा और जिसे दिन गाव गरीम किसान का स्वर्गी करन होगा, रुपांतरन होगा उस तरह से भारENCE सरकार की नीती है मेरा पुर्वज किसान, मेरे पिताजी हल चलाये, मैं हल चलाया, भाश के पीछ पर गीत गाया और आज मैं संसद में हूँ और उस कामना के साथ हाया लोहिया ने कहा था तुम मेरी राह पर सीधे चलते जाना याद रखना हो कुमचंद एक न एक दिन कोई ऐसा पिछड़ा का बेटा आएगा जो हिंदुस्तान का प्रधान मंतरी बनेगा उस दिन तेरी सभी कामना ये पूरी होगी मैं डाक्टर लोहिया यहीं उधर बैठते थे उनकी आत्मा से कहना चाता हूँ कि आभी किसी दिना करके यहां घूमो देखो और कहीं तुरूटी हो तो आप सपना में भी कुछ को दो कि उस दिशा की गोर बढ़े गांधी लोहिया दीन दयाल इन तीनों की अभिला सा थी भी मंत्रियों को धन्यवाद देता हूं और गांप के गरीब किसान मजदूर जो मेरी बात को आठीवी के चैनल पर सुन रहे हैं उनसे काता हूं समलो धोखा में मत फसना अपनी दिशा वैसे रखना जैसे यूपी में रखे हो इसी दिशा में बढ़ते जाना बढ़ते जान एक दाए एक दिन हम अपने काम्यावी का जंदा खारा तका पारा के बिस विजयता बनेंगे धन्यवाद